यूपीएससी के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट कंटेंट पाने के लिए EG Classes को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे कि नोटिफिकेशन मिलता रहे। Waste to wealth, sustainable processing of municipal solid waste. Recently ministry of science and technology के अंडर में एक नया टेक्नोलॉजी का इजाद किया गया है, जिसके हेल्प से जितने भी म्यूनिसिपल के सॉलिड waste होते हैं, सॉलिड waste में क्या आते हैं, आपके जितने भी waste होते हैं, चाहे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट हो, नॉन ऑर्गेनिक प्रोडक्ट हो, पॉलीमर्स हो, जो भी waste प्रोडक्ट हो, उनको प्रॉपरली मैनेज करना, मतलब कि प्रॉपरली या तो Recycle कर लें उसको या फिर प्रॉपरली उसको डिग्रेड कर दें ताकि वो environment को हार्मफुल ना पहुंचा सके या फिर environment के लिए वो हार्मफुल ना हो। So I welcome you all to Expert Guidance Video Classes, India's most incredible institute for IAS. And if you have any issues or any doubts regarding admission, या फिर आपके पास कोई भी डाउट हो एडमिशन से रिगार्डिंग, हमारे फैसिलिटीज़ क्या हैं ऑनलाइन मोड में, ऑफलाइन मोड में, हमारा फीस स्ट्रक्चर क्या है, then you can call us on the number 8920345787 or else you can visit our website www.egclasses.com to get all the information. So let's start today's topic. As I said, आज का हमारा टॉपिक है solid waste management, a new approach to manage municipal solid waste. ठीक है, उससे पहले हम प्रॉब्लम को समझ लेते हैं, एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। So we know this very well that population is increasing drastically in a country. India में बहुत तेज़ी से पॉपुलेशन बढ़ रहा है और पॉपुलेशन के बढ़ने के साथ ही अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन का प्रोसेस भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अर्बनाइजेशन यानी कि शहरीकरण, जितने भी गांव हैं धीमे धीमे हम देख रहे हैं लोग गांव से शहरों की तरफ जा रहे हैं और इवन गांव को भी लोग शहरों की तरह बनाते जा रहे हैं। पहले क्या सिस्टम था, अब क्या सिस्टम है, धीमे धीमे सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं। और अर्बनाइजेशन और इंक्रीजिंग पॉपुलेशन की वजह से प्रॉब्लम्स क्या आ रही हैं, जो waste होते हैं, waste को प्रॉपरली मैनेज नहीं किया जा रहा है, इसको कहीं भी लोग डंप कर दे रहे हैं। गांव में क्या होता है, जैसे कि अब वहाँ पॉलीथीन या पॉलीमर ज़्यादा यूज़ नहीं होते हैं, जितने भी ऑर्गेनिक waste हैं वो या तो फिर खेतों में डाल देते हैं, it act as a fertiliser for them agriculture में, या फिर वो बायोगैस की तरह यूज़ कर लेते हैं, बायोगैस जनरेट करते हैं। But in cities we don't have such space, ना स्पेस है सिटीज़ में, ना ही इन waste का यूज़ है। या फिर कोई अगर एंटरप्रेन्योर या फिर बिजनेसमैन इसको करते हैं तो उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होता है। That's why there is a huge problem of solid waste management in cities, specially in cities. So you can see how waste are decompose anywhere unscientifically without any reason. Okay, अगर हम एस्टिमेट करें, एक प्रोजेक्ट बताया गया एक रिपोर्ट में कि अभी currently 62 million tons of waste is dumped every year. ये आगे चलकर धीमे धीमे तो 2030 तक ये 150 मिलियन टन्स तक हो सकता है। So you can see it can increase more than double only in 10 years. अभी 2020 चल रहा है तो सिर्फ 10 ईयर्स में जो waste, जो भी डंपिंग हो रही है वो पूरा डबल हो जाएगा। और डबल होने से क्या होगा, हमारे environment को बहुत ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट पहुँचेंगे। अभी जो इश्यूज़ आ रही हैं environment में, आप देख रहे हैं बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रही हैं, सिटीज़ बन रही हैं, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, lots of problem you can observe, global warming हो रही है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं जो कि आगे चलकर और बढ़ जाएंगी इन waste डंपिंग के कारण। And you can see the rate will just increase by number twice, मतलब दो बार डबल हो जा रहा है।
तो इसी की वजह से एक scientific approach solid waste management के लिए बहुत ही ज़रूरी था और इसी को देखते हुए Ministry of Science and Technology ने एक नया टेक्नोलॉजी या फिर आप कह सकते हैं नया मेथड ईजाद किया है जिसके हेल्प से इन सारे solid waste, municipal solid waste को मैनेज किया जा सकता है। बट बिफोर हम देख लेते हैं कि waste कितने टाइप के होते हैं। यहाँ पर देखिए सॉलिड waste के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, but there are organic waste, hazardous waste, solid waste, liquid waste and recyclable waste. मतलब कि ऐसे waste इसको recycle किया जा सकता है, जैसे पेपर है तो पेपर को recycle आप कर सकते हैं। बहुत सारे waste होते हैं जिनको recycle किया जाता है। लिक्विड waste में आपका जैसे जो खाना बना रहे हैं या फिर जो वॉशरूम में आपका पानी यूज़ होता है, so that goes into a liquid waste. Even chemicals कुछ रिलीज होते हैं environment में, that is also liquid waste. Solid waste industries से बहुत सारे सॉलिड waste निकलते हैं, गैसेज waste निकलते हैं, इवन आपके घरों से बहुत सारे सॉलिड waste निकलते हैं। हजार्डस waste स्पेशली इंडस्ट्रीज से ही निकलते हैं। And organic waste obviously we know, like आप केला खा रहे हैं, सेब खा रहे हैं, कुछ भी खा रहे हैं, तो remain the left over part is called as organic waste. Okay, तो ये पांच तरीके के waste होते हैं। यहाँ पर हम स्पेशली सॉलिड waste की बात करेंगे, म्यूनिसिपल सॉलिड waste, जिसके अंदर में आपका ऑर्गेनिक waste भी आ जाता है, लिक्विड भी waste आ जाता है, सॉलिड waste भी आ जाता है। तो सारी waste ये सब म्यूनिसिपल सॉलिड waste के अंदर में आते हैं। फाइन। तो इन सारे समस्याओं का जो सोल्यूशन था वो ऑलरेडी स्टार्ट था। ऐसा नहीं है कि अभी अभी सिर्फ इसका सोल्यूशन खोजा गया, पहले भी सोल्यूशन स्टार्ट किया गया था। Plasma gasification, plasma gasification use होता है सॉलिड waste management के लिए। अब ये plasma gasification क्या है और इसमें मतलब कि अपग्रेडेशन की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसमें क्या डिमेरिट्स थे, वो सब कुछ हम अभी वीडियो में देखेंगे। So let's start what is plasma gasification. सबसे पहले तो हम plasma gasification देख लेते हैं क्या होता है। सो plasma gasification में क्या होता है, as I said this is a method of solid waste treatment. तो ये एक eco friendly solid waste management का टेक्निक है। Over here it is mentioned very clearly, it is an eco friendly solid waste management technique. क्यों है? क्योंकि इसमें सीधे सीधे जो वॉल्यूम है आपका waste का, मान लीजिए 100 टन वॉल्यूम है आपके waste का, ये 95% तक रिड्यूस कर देगा इसके वॉल्यूम को। वॉल्यूम क्या होता है आप जानते ही हैं ना, एल बी एच, ये तो खैर मैथमेटिकल फार्मूला है, बट वॉल्यूम सिंपली मीन्स एक glass वाटर, तो glass में जितना पानी आ रहा है वो उस glass का वॉल्यूम हो गया। सिमिलरली अगर एक टन है तो उसको 95% मतलब कि 95 टन तक ये waste कम कर देगा वॉल्यूम। तो waste आपका जो बचेगा सिर्फ 5 टन waste बचेगा, और वो भी अनयूजफुल waste नहीं रहेगा, इसको भी किसी ना किसी तरीके से यूज़ में लाया जाएगा। तो ये तो रहे इसके मेरिट्स और एक तरीके से कह सकते हैं फ़ायदे, ठीक है। अब इसका मेथड क्या है, एग्जैक्टली ये काम कैसे करता है, तो ये जो plasma gasification है, नाम से आप देख रहे हैं यहाँ पर गैसिफिकेशन यानी कि ये गैस में कन्वर्ट करेगा waste को हमारे। कैसे? एक चैम्बर होता है जिसमें सारे waste को डंप किया जाता है, फिर उस चैम्बर में हाई टेम्परेचर जनरेट किया जाता है अबव 3000 डिग्री सेंटीग्रेड। देखिए टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, 3000 डिग्री सेंटीग्रेड Is very high temperature. आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 100 डिग्री सेल्सियस में आपका पानी बॉयल हो जाता है and you can't touch boiling water. तो जस्ट इमेजिन 3000 डिग्री सेंटीग्रेड कितना ज़्यादा होगा। तो उस टेम्परेचर में ये प्रोड्यूस किया जाता है इतना टेम्परेचर उस चैम्बर में, और जो waste होता है वो सिन गैस में कन्वर्ट हो जाता है। उस रिएक्टर में आप या फिर चैम्बर कह लें, वो सिन गैस में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि सिन गैस को आगे भी बहुत सारे प्योरीफिकेशन सिस्टम से होकर गुजरना पड़ता है, like catalytic converter, redox reactor, cyclone separator, scrubber, इन सब चीज़ों से ये सिन गैस पास होता है और फाइनली जाके ये गैस इंजन्स में यूज़ होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए। इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट कर होता है? तो electricity generator, motor generator concept है, इसमें बहुत डिटेल नहीं जाएंगे, but motor generator same concept होता है। मोटर आप देखते हैं पानी चलाते हैं, जैसे पानी भरते हैं ना, तो आप इलेक्ट्रिसिटी इसमें प्रोड्यूस कर रहे हैं, तब ये मोटर रोटेट कर रहा है। तो इसका जस्ट रिवर्सल जो होता है जनरेटर होता है। जनरेटर में मोटर चलता है जिसके वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है। अब ये मोटर जो चलता है वो थर्ड मीन से चलता है। यहाँ पर क्या है, गैस है। जैसे पंखे हैं तो पंखे में गैस पास किया जाएगा जिसकी वजह से रोटेट करेगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाएगा। So we will not go in technicalities over here क्योंकि यहाँ की हमको ज़रूरत नहीं है समझने के लिए, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट में ऐश बचता है, जो राख बचता है जलने के बाद, वो सीमेंट के साथ मिक्स करके ईंटों में बनाने में मदद की जाती है, ईंट बनाए जाते हैं। कंस्ट्रक्शन में आप देखते हैं ना आजकल सीमेंट वाले ईंट चल रहे हैं, बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन कंपनीज में या फिर बड़े बड़े जो बिल्डिंग्स बन रहे हैं उसमें बड़े बड़े ईंटों का प्रयोग किया जाता है। जो नॉर्मल ब्रिक्स होते हैं, मिट्टी से जो बनता है जनरली, आपका घर जो बना होगा जनरली वो मिट्टी को क्या करते हैं, मिट्टी को गीला करते हैं, शेप में लाते हैं, फिर उसको पकाते हैं, उसके बाद उसको यूज़ किया जाता है घर बनाने में। लेकिन अब क्या हो रहे हैं, सीमेंटेड ब्रिक्स भी बन रहे हैं जिसमें जो बचा हुआ ऐश है उसमें सीमेंट में मिला के बनाया जाता है, ठीक है। तो ये तो था plasma gasification का प्रोसेस। इसको हम इमेज में भी देख लेते हैं कैसे काम करता है। So you can see over here, ये एक चैम्बर है आपके पास, यहाँ पर waste पूरे भरे हुए होते हैं और ये एरोबिक रिएक्शन होता है। देखिए दो रिएक्शन होता है, एरोबिक रिएक्शन और एक होता है एनएरोबिक रिएक्शन। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। एन एरोबिक, एरोबिक मतलब जो भी रिएक्शन हो रहा है, जो भी कंबशन हो रहा है, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होगा एयर के प्रेजेंस में, और एनएरोबिक उसका just opposite, in absence of air. Fine. तो यहाँ पर बहुत सारा waste आपके रहता है। फिर यहाँ प्लाज्मा टॉर्चेस होते हैं। प्लाज्मा टॉर्चेस का काम क्या होता है, सिर्फ यहाँ पर ये हीट हीट जनरेट करते हैं। टेम्परेचर कितना जनरेट कर रहे हैं, 3000 डिग्री सेल्सियस, जो हमने पहले देख लिया है, ठीक है। अब इतना हीट किसी के ऊपर देंगे तो ऑब्वियसली बात है वो जलेगा, and when something burns it obviously convert into gases. और गैसेस हल्की होने की वजह से ऊपर उठती हैं, ये कॉन्सेप्ट आपको सबको पता है। उठने के बाद ये सिन गैस में कन्वर्ट हो जाता है और सिन गैस को बहुत सारे क्लीनिंग प्रोसेस आप कह सकते हैं। यहाँ पर हमने देखा ना क्या क्या प्रोसेस था, catalytic converter, redox reactor, cyclone separator, scrubber, इनके थ्रू पास करके एक प्योर फॉर्म ऑफ गैस को प्रोड्यूस किया जाता है जो कि टॉक्सिक ना हो, जहरीला ना हो environment में आने के लिए। उसके बाद ये इंजन में यूज़ किया जाता है टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। ये प्रोसेस है हमारा plasma gasification का। और स्पेशल यहाँ पर पॉइंट क्या है आपको याद करना है, याद नहीं करना मतलब समझना है, ये एरोबिक रिएक्शन है, इन प्रेजेंस ऑफ एयर ही ये रिएक्शन होता है। और यहाँ पर देखिए जो प्लाज्मा टॉर्चेज हैं ये एक्चुअली इलेक्ट्रोड्स होते हैं जिनको जलाया जाता है हीट प्रोड्यूस करने के लिए। और लास्ट में जो waste बचता है यहाँ से वो waste और मेटल्स रिकवर कर लिया जाता है, या तो उसको ऑर्गेनिकली यूज़ किया जाता है या फिर मेटल्स है तो मेटल्स को तो दूसरे तरीके से यूज़ किया जाएगा। फाइन।
अब इसमें प्रॉब्लम क्या था, क्या डीमेरिट्स था जिसके वजह से नया टेक्नोलॉजी का इजाद करना पड़ा गवर्नमेंट को। सो डीमेरिट अब ये देखेंगे यहाँ पर, तो ये टेक्नोलॉजी जो है इकोनॉमिकली वायबल नहीं है। तो इसका जो मेन पॉइंट है वो है इकोनॉमिकली वायबल नहीं है, मतलब कि बहुत महंगा पड़ता है। इसका जो सेटअप है लगाना वो बहुत महंगा पड़ता है, और स्पेशली अब वेस्ट को मतलब कि मैनेज करने के लिए कोई इतना महंगा सेटअप ऑब्वियस सी बात है नहीं लगाएगा, क्योंकि जो आउटपुट उसका निकल रहा है, जो गैस निकल रहा है जिसके हेल्प से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं, उससे हो सकता है इनका कॉस्ट पूरा आउटपुट ना देता हो या फिर बहुत मार्जिनल कॉस्ट देता हो, जिसकी वजह से ये लोग प्रेफर नहीं करते थे। उसके बाद क्या है, जो इलेक्ट्रोड कंजप्शन है, इलेक्ट्रोड कंजप्शन बहुत ही हाई होता है। इलेक्ट्रोड क्या है मैंने बताया ना, यहाँ पर देखिए जो प्लाज्मा टॉर्चेज हैं, इन प्लाज्मा टॉर्चेज में इलेक्ट्रोड यूज़ होता है हीट जनरेट करने के लिए, जो कि उसका कंजप्शन बहुत हाई था, जिसके वजह से इसका कॉस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, तो ये कुछ हैं plasma gasification के डीमेरिट्स। आगे बढ़ते हैं, nature of municipal waste of India हम देख लेते हैं, उसके बाद हम देखेंगे नया टेक्नोलॉजी क्या है और कैसे काम करता है। तो अभी तक जो स्टडीज़ किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग बताया गया है कि जितने हमारे ये म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट होते हैं ये मोस्टली ऑर्गेनिक वेस्ट कंसिस्ट करते हैं। Organic waste you know very well, आपके घरों में जो यूज़ होते हैं, खाना पीना बाद जो बचता है, या फिर खेतों में जैसे कोई क्रॉप्स काट लिए जाते हैं, जो बच रहा है उसको ऑर्गेनिक वेस्ट में आ जाएगा। तो ये ऑर्गेनिक वेस्ट बहुत ह्यूज फ्रैक्शन होता है म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट में। अब इनका जो अनसाइंटिफिक disposal होता है, जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट होते हैं, अगर अनसाइंटिफिकली इसको कहीं भी डिस्पोज किया जा रहा है तो ये क्या करते हैं, ये ग्रीन हाउस गैस एमिट करते हैं और दूसरे पोल्यूटेंट भी एमिट करते हैं environment में। अब ग्रीन हाउस गैस क्या है? Green house gas you know global warming के लिए बहुत ही बड़ा कारक है ये green house gas. Global warming you know the process of increasing the average temperature of earth. Earth का जो भी नॉर्मल टेम्परेचर है मान लीजिए, अब यहाँ पर एक जो ग्रीन हाउस गैसेज होते हैं एक लेयर बना लेते हैं अर्थ के ऊपर। जो भी सन रेज आ रही हैं यहाँ पर आ तो जा रही हैं, लेकिन ये रिफ्लेक्ट करने के बाद ये ट्रैप कर लेती हैं, तो जिसके वजह से ये अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। और यही कारण है ग्लोबल वार्मिंग का। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से इश्यूज़ क्या आ रही हैं, जो आइस कैप्स हैं वो मेल्ट हो रही हैं और सी लेवल जो है वो बढ़ रहा है। सी लेवल बढ़ने से क्या हो रहा है, जो लैंड एरिया है कम हो रहा है। अब लैंड एरिया कम होने से क्या प्रॉब्लम आएगा, हमारे पास रहने के लिए स्पेस कम होगा, एग्रीकल्चर के लिए स्पेस कम होगा। तो ये एक तरीके से अल्टीमेटली हम देखें तो बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात है इंसानों के लिए, specially for humans and the animals living on earth. बाकी एक्वेटिक लाइफ के लिए तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, उनके लिए तो अच्छा ही है, एरिया बढ़ रहा है, फाइन। अगला प्रॉब्लम क्या है? अगला प्रॉब्लम ये है कि अब कहीं भी इनफेक्टिवली अनसाइंटिफिकली कहीं भी डंप किया जा रहा है तो वहाँ पर पैथोजन, बैक्टीरिया, वायरस डेवलप हो जाते हैं। जैसे बहुत समय से कहीं पर पड़ा, जैसे आप पानी टीवी में एडवर्टाइजमेंट आपने देखा होगा टेलीविज़न में कि बहुत समय तक पानी को इकट्ठा नहीं रहने देना चाहिए क्योंकि वहाँ पर डेंगू जैसे मच्छर पैदा हो जाते हैं। सिमिलरली यहाँ पर बहुत सारे पैथोजन, बैक्टीरिया, वायरसेस आ जाते हैं जो कि एक बहुत बड़ा दिक्कत होता है आसपास के रहने वाले लोगों के लिए। ठीक है, अब प्रोसेस जो है, एक कंपोस्टिंग का प्रोसेस यूज़ किया जाता है जिसके हेल्प से इन waste को मैनेज किया जाता है। कंपोस्टिंग क्या होता है, वही मतलब कि जितने waste होते हैं एक जगह कलेक्ट करके रखा जाता है कोई चैम्बर में, फिर वहाँ से जो गैस जनरेट होता है उस गैस का यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में या फिर डायरेक्ट कहीं कहीं एज अ फ्यूल यूज़ हो जाता है। बट यहाँ पर क्या होता है, कंपोस्टिंग को मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है because of volume of this waste. Waste का वॉल्यूम अभी कितना है, सिक्सटी टन है, तो इतना मैनेज करना तो आप समझ लीजिए कितना दिक्कत वाला बात है, ठीक है। और ऑर्गेनिक waste में मॉइस्चर भी बहुत होता है, मॉइस्चर की वजह से वो जल्दी से डिकम्पोज नहीं होते हैं। फाइन। अब हम देखेंगे न्यू टेक्नोलॉजी जो कि आज का हमारा मेन टॉपिक है। So this technology is developed by C S I R C M R I, यानी कि council of scientific and industrial research, central mechanical engineering research institute. So ये बॉडी है जिसके थ्रू नया टेक्नोलॉजी बनाया गया है। अब नया टेक्नोलॉजी क्या है वो हम देख लेते हैं। सो, नए टेक्नोलॉजी का हाईलाइट सबसे पहले तो हम कुछ स्पेशल पॉइंट्स देख लेते हैं, उसके बाद हम इस टेक्नोलॉजी के बारे में डिटेल में जानेंगे। सबसे पहला ये जो टेक्नोलॉजी बनाया गया है म्यूनिसिपल सॉलिड waste management का या फिर municipal solid waste processing facility, ये डेवलप किया गया है सॉलिड waste management रूल 2016। इससे पहले सॉलिड waste management रूल 2000 था, इसको रिप्लेस करके सॉलिड waste management रूल 2016 आया, जिसके अंडर में बताया जाता है कि waste को सिग्रीगेट यानी कि waste को कैटेगराइज कर लिया जाता है। जैसे कि लिक्विड waste को अलग कर लिया गया, ऑर्गेनिक waste को अलग कर लिया गया, पॉलीमर्स को अलग कर लिया गया, बायोम्स को अलग कर लिया गया। तो सारे अलग अलग टाइप के waste को सिग्रीगेट करके फिर उनको अलग अलग ट्रीट किया जाता है। यही बताता है हमारा सॉलिड waste management रूल। इसको भी हम यहाँ डिटेल में नहीं देखेंगे। If you wish I can make a separate video, just need to write in the comment box for this. Fine. So moving further, जैसा कि मैंने बताया, it is mechanized segregation system segregate solid waste into metallic waste, biodegradable waste, non biodegradable waste and inert gas stone waste etcetera. इसको मतलब कि एक तरीके से हम क्लासीफाई अलग अलग सिग्रेट कर रहे हैं मैकेनिकली। ओके, मैकेनिकली यानी कि मशीन से। उसके बाद जो बायोडिग्रेडेबल waste हैं उनको एनारोबिक environment में बायोगैसिफिकेशन की तरफ प्रोसेस यूज़ किया जाता है, यानी कि बायोगैस के बारे में आपने सुना होगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है, इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। If you want you can write down in comment box. तो बायोगैस जनरेशन होता है, ये जितने बायोडिग्रेडेबल waste होते हैं उसमें क्या होता है, एक चैम्बर में सारे waste को रख दिया जाता है, इसको ब्लॉक कर दिया जाता है और यहाँ से ये इनलेट होता है, यहाँ से थोड़ा पानी डाला जाता है। तो कुछ समय के बाद यहाँ पर एयर प्रेजेंट नहीं होता है, यहाँ पर ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होता है, तो कुछ समय के बाद ये गैस रिलीज़ करने लगते हैं और उसी गैस को मीथेन वगैरह गैस रिलीज़ होता है और वो गैस हमारा एज एन फ्यूल यूज़ होता है, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए यूज़ हो, चाहे फिर कुकिंग वगैरह के लिए यूज़ हो। फाइन। अब यहाँ पर और पॉइंट्स भी हैं, वही सेम यहाँ पर पॉइंट्स है। देखिए जो बायोगैस है वो कुकिंग के लिए यूज़ हो रहा है या फिर फ्यूल के लिए यूज़ हो रहा है, गैस इंजन में यूज़ किया जा सकता है या फिर जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यूज़ किया जा सकता है, वो जो भी गैस प्रोड्यूस हो रहे हैं। और जो बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट हैं उनको वर्मी कंपोस्टिंग के थ्रू भी कंपोस्ट किया जाता है। वर्मी कंपोस्टिंग एक मेथड होता है जिसमें कछुए एक स्पीशीज़ होती है, आपको पता होगा, उनके थ्रू वो उनको मतलब कि रखा जाता है उन, उन waste में, जिसके हेल्प से जो waste होते हैं वो ईजिली डिग्रेड हो जाते हैं। बायोडिग्रेडेबल हैं तो वो ईजिली डिग्रेड हो जाते हैं और उसके बाद उन waste को आपका क्या होता है, फील्ड्स में, एग्रीकल्चर फील्ड्स में यूज़ कर लिया जाता है एज अ फर्टिलाइज़र। ठीक है, यहाँ पर मैं पेन सही इसमें चल रहा, फर्टिलाइज़र, ओके। अब जो अगला टाइप का waste है biomass waste disposal. Biomass को कैसे डिस्पोज किया जाता है, तो सबसे पहले आप देख लीजिए Biomass waste में आता क्या क्या है। इसमें dry leaves, dead branches, dry gases, ये आपके dry grass, sorry dry grass, ये Biomass waste में आता है। तो सबसे पहले इनको क्या किया जाता है, सबसे पहले इनको छोटे छोटे साइज में श्रेड यानी कि काट लिया जाता है। मान लीजिए बहुत बड़ा सा पत्ता है या फिर बहुत ज़्यादा बड़े बड़े ब्रांचेस हैं तो उनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है। ठीक है, श्रेडर्स आते हैं, मशीन्स आते हैं जिसके हेल्प से उनको काट लिया जाता है। उसके बाद वो बायोगैस डाइजेस्टर में मिक्स कर दिए जाते हैं। बायोगैस डाइजेस्टर क्या है, हमने देखा बायोगैस अभी ऊपर समझा था हमने कैसे कि एक चैम्बर होता है जिसमें प्रोडक्ट्स ये waste डालते हैं, फिर उसको एनारोबिक रिएक्शन के थ्रू गैस प्रोड्यूस करके यूज़ में लाया जाता है। ठीक है, पहला यूज़ हो गया। दूसरा यूज़ क्या होता है, जो मिक्सचर होता है फीड स्टॉक का उसको ब्रिकेट में यूज़ किया जाता है जो कि फ्यूल की तरह यूज़ होगा कुकिंग में। अब ये ब्रिकेट क्या है, तो ब्रिकेट कुछ नहीं होता है, जैसे कोल हो गया या फिर अनबर्न कोल हो गया, कुछ लकड़ियाँ हो गई, कुछ भी हो गए, तो उनको एक ब्लॉक्स, उनका एक कंप्रेस करके, हाईली कंप्रेस करके एक ब्लॉक बना दिया था। ब्लॉक मतलब ईंट बना दिया गया या फिर किसी भी शेप में बना दिया गया, फिर उसको कुकिंग एज अ फ्यूल को यूज़ किया जाता है। ठीक है, उसका जो ऐश प्रोड्यूस होता है, जो राख प्रोड्यूस होता है, उसको फिर से सीमेंट में यूज़ करके ईंटें बना लिए जाते हैं। हमने आ, पहले प्रोसेस में पढ़ा था ना बायोगैसिफिकेशन में, तो सेम प्रोसेस यहाँ पर यूज़ हो रहा है ईंटें बनाने में। पॉलीमर्स waste कैसे डिस्पोज किया जाता है, तो Polymer waste dispose करने के लिए पायरोलिसिस और plasma gasification, ये दो मेथड यूज़ हो रहा है। Plasma gasification हम पढ़ चुके हैं, यहाँ पर हम सिर्फ पायरोलिसिस पढ़ लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो पायरोलिसिस और plasma gasification, plasma gasification हमने देखा था टेम्परेचर जो था इलेक्ट्रोड के थ्रू 3000 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचाया था। यहाँ पर भी प्रोसेस सारा सेम है, लेकिन टेम्परेचर जो है वो 400 से 600 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में लाया जा रहा है। और एक पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये एनारोबिक environment में किया जा रहा है और यहाँ पर कैटलिस्ट डाला जाता है। कैटलिस्ट क्या होता है? कैटलिस्ट मतलब कि जैसे आप डालते हैं ना आग में घी डाल देना, तो उससे क्या होता है, आग बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। तो कैटलिस्ट भी उसी तरीके काम करता है। कोई भी प्रोसेस चल रहा है, कोई भी एक्टिविटी हो रही है, तो कैटलिस्ट का यूज़ करने से क्या होता है, इंटेंसिटी उस चीज़ की बढ़ जाती है। तो यहाँ पर सूटेबल कैटलिस्ट का यूज़ करके 400 टू 600 डिग्री टेम्परेचर पर एनारोबिक environment में इनको प्रोडक्ट्स को जलाया जाता है। अब उसको जलाने के बाद क्या होता है, जो वोलेटाइल होते हैं, जो मतलब कि जल्दी जल जाते हैं, वो निकल आते हैं और कंडेंसेशन के बाद मतलब गैस फॉर्म में निकलेंगे। मान लीजिए एक चैम्बर यहाँ हीट किया जा रहा है तो गैस के फॉर्म में तो निकलेंगे, ऑब्वियस सी बात है।
तो उन गैस को कंडेंस कर लिया जाता है और पायरोलिसिस ऑयल बना लिया जाता है उसका। अब पायरोलिसिस ऑयल कहाँ यूज़ होता है? ये फिर से वही एनर्जी जनरेशन में, आपका चाहे बॉयलर्स में यूज़ हो गया, चाहे इंजन्स में यूज़ हो गया। इंजन्स डायरेक्टली यूज़ नहीं होता एक्चुअली, मतलब एक तरीके से हीट जनरेट कर, करने के लिए यूज़ होता है। मान लीजिए पानी गर्म कर रहे हैं, पानी से जो भाप निकलेगा उससे एनर्जी प्रोड्यूस होगा। So pyrolysis oil is use in these process. Okay, और जो नॉन कंडेंसिंग गैस है, एक तो कंडेंस हो गया, जो कंडेंस हो गया वो क्या बन गया? पायरोलिसिस ऑयल बन गया। एक बचता है यहाँ पर नॉन कंडेंसिंग गैस, तो ये हमारा क्रूड पायरोलिसिस ऑयल होता है। क्रूड पायरोलिसिस ऑयल क्या होता है? अब देखिए, आप क्रूड ऑयल के बारे में आपने सुना होगा, क्रूड ऑयल आपने सुना होगा, जिसके हेल्प से या फिर जिसको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं, एक प्रोसेस होता है जिसमें क्रूड ऑयल को हीट किया जाता है और क्रूड ऑयल में जो कंपोनेंट्स होते हैं वो अलग अलग टेम्परेचर पे हीट होते हैं। इसी से आपका kerosene oil, diesel, petroleum, petroleum jelly, बहुत सारे प्रोडक्ट्स एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं एक ही क्रूड ऑयल से। सिमिलरली ये क्रूड पायरोलिसिस ऑयल बनता है, इसमें को बाद में प्योरीफाई किया जाता है और प्योरीफाई करने के बाद क्या होता है, ये सेल्फ सस्टेनेबिलिटी में काम में आता है, ठीक है। और जो सॉलिड जो बचता है उसको फिर से बायोगैस स्लरी में मिक्स करके ब्रिकेट बनाया जाता है। ब्रिकेट क्या होता है, हमने देखा ब्रिकेट वही एक ब्लॉक्स बन जाते हैं जो कि डायरेक्टली जलाए जा सकते हैं जिनको। ओके, सो आई होप आपको ये Polymer Waste Disposal भी समझ में आ गया है। अब यहाँ पर ये इमेज दिया गया, देखिए ये प्लाज्मा पायरोलिसिस सिस्टम है, ये इमेज है और ये आपका एक प्रोसेस है कैसे काम करता है। प्लाज्मा टॉर्च देखिए वो हम देख चुके हैं ऊपर ही, यहाँ पर सिर्फ मैंने इमेज दे दिया है ताकि आपको फिर से एक बार देख लें। ओके, लास्ट है हमारा Sanitary Waste Disposal. तो Sanitary Waste Disposal, सैनिटरी क्या होते हैं, जैसे कि सैनिटरी नैपकिन्स, मास्क, डायपर्स, ये हमारे सैनिटरी वेस्ट, वेस्ट हो गए सारे। इतने समय कोविड नाइन्टीन का प्रकोप है, हर जगह कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा मास्क निकल रहे हैं, बहुत सारे आपके सैनिटरी नैपकिन्स, डायपर्स, मास्क, बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो होते हैं, बहुत सारे वेस्ट निकल रहे हैं। इवन PP किट्स, ये भी एक तरीके का एक सैनिटरी वेस्ट हो गया, इंजेक्शन वगैरह सब सैनिटरी वेस्ट होता है। तो ये वहाँ से निकाल के इनके लिए स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ता है क्योंकि इसमें बैक्टीरिया भी हो सकते हैं। तो इसके लिए अल्ट्रावायलेट लाइट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं, hot air convection method use किए जाते हैं ताकि इन वेस्ट को बढ़िया से ट्रीट किया जाए, ताकि ये environment को और ज़्यादा हार्मफुल ना करे, इवन ह्यूमंस के लिए बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। Fine, so that's all for today's video. I hope आपको ये नया टेक्नोलॉजी समझ में आ गया होगा जिसके हेल्प से म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट को ट्रीट किया जा सकता है। If you have any doubts please write down in the comment box, I would try to explain in next video. So thank you for watching. और हाँ, और लास्ट में मैं फिर से बता रहा हूँ, if you have any doubts regarding admission, admission fees, facilities that are being provided online or offline, you can always contact on this number 8920345787, or else you can dial the, or you can visit the website www.egclasses, uh, let me write again so that it should be clear, www.egclasses.com. ठीक है, ये हमारा वेबसाइट है, you can visit here to get all the information. So thank you for watching. See you in next video with new topic. Till then, goodbye.